अब बीए, बीकॉम, बीएसी और एमे, एमकॉम करें विश्वकी सबसे बड़ी उनिवरस्टी इग्नू से, सॉल्ड असाइन्मेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें, संपर्क करें महाकाल कंप्यूटर्स, डीएवी कॉलेज गेट के सामने सिवान हाइरोइट, शुगर और मुटापे से हैं परिशान, तो मेट्रो हॉस्पिटल सिवान है, एक बहतर समधान, डॉक्टर M.S. एहमद, अंतर राश्ट्रिय कुशलताओं के साथ दे रही हैं, सेवाएं, संपर करें सेंटर पॉइंट, चकिया बिंदुसार रोट सिवान नमस्कार, मैं फहीम खान, आप देख रहे हैं, न्यूज इंडिया तक, भागदोर की जिंदगी में सेहत बहुत ही जरूरी है, इसी को लेकर हमारी न्यूज इंडिया तक की टीम, सिवान के माने जाने डॉक्टरों से बाचीत कर रही है, और इसी के तहत एक खास कारिकरम भ खुद की सेहत को बेहतर कैसे बनाया जा सके, यानि कि हम बात कर रहे हैं कि सेहत भी जरूरी है खास कारिकरम के बारे में, आज पहुँचे हुए हैं मेट्रो अस्पताल, जो कि सिवान का एक माना जाना अस्पताल बताया जा रहा है, आपको बताए कि यहाँ सुगर, या फिर मोटापे से रिलेटेड बातचीत करने के लिए लोग डॉक्टर साहब से मुलाखात करते हैं, हाला कि जो कारिकरम हमारा चल रहा है, सिहत भी जरूरी है, इसी के ताहद मेट्रो अस्पताल पहुँचे है, और मेट्रो अस्पताल के जो डॉक्टर है, डॉक्टर एम बातचीत करते हैं, डॉक्टर एमेस एहमाद सेर, सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार और न्यूज इंडिया के तमाम सामाईन को मेरा नमस्कार, और आप बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं कि एक पब्लिक अवर्णिस के लिए, ल सबसे यूनिक चीज है, वो ये है कि हॉर्मोन्स, डायबिटीस, मोटापा से रिलेटेड, थाइरेड वगर इस जो भी रिलेटेड चीजे हैं, उनको हम लोग बहुत हॉलस्टिक वे में, मतलब कि उसके कम्प्लीट वे में देखने की कोशिश कर रहे हैं, और ये अपने तर समझते हैं कि सिर्फ सुगर को कंट्रोल कर लेना ही, डायबिटीज को कंट्रोल करना है, या डायबिटीज पर हमले नियंतरण नपा लिया है, तो ऐईससा बिलकुल नहीं है, क्योंकि डायबिटीज जो है, अपने आप में एक सिस्टेमिक ईल्नेस है, और इसमें शरीर का हर एक हॉर्मोन है वो हमारी बॉडी में अच्छे से रेगुलेट नहीं होता है जिसके वज़े से कॉम्प्लिकेशन्स आराईज होते हैं फिर्स्ट फॉर दो मॉस्ट कि हमारे जो पेरेमिटर्स जो हम लोग टीट्मेंट में लेते हैं कि या फिर रेंडम सुगर को देख लिया उसके हिसाब से मेडिसिन स्लेक्ट किया और मेडिसिन ट्रीट्मेंट में यूज कर लिया यह एक मतलब पुराना अप्रोच है और यह नहीं कहारें कि गलत अप्रोच है बटी एक पुराना अप्रोच है लेटेस्ट और मॉडर्न जो मड जानलेवा चीज होता है जिसको समय रहते हम लोगों को अच्छे अप्रोच से ट्रीट करने की जरूरत होती है थर्ड जो चीज है वह है ठायराइड ठायराइड में बहुत सारे ऐसे महिलाये हैं रहता है तो एवंचि Midwest के ृटी पास जाते हैं, physicians के पास जाते हैं और ultimately जब उनका thyroid level चेक होता है, TSH चेक होता है तो या फिर hypothyroidism या फिर hyperthyroidism इस तरह के conditions से वो डाइगनोस होते हैं तो इन सब चीज़ों को mislead नहीं करना चाहिए और जैसे भी आपको symptoms मिलते हैं इसे भी आपको लगता है कि नहीं मैं बहुत जदी ठक जा रहा हूं बहुत जल्दी काम करने में मुझे मन नहीं लग रहा है या फिर मोटापा मेरा बढ़ता ही जा रहा है कुछ ऐसे जो skins हैं वो dry हो रहा है मुझे, skin में बहुत सारे hairs निकल रहे हैं तो यह सारे hormones related problem है आपको एक hormone के specialist से मिलने के जरूरत है थर्ड जो चीजे हैं वो juvenile diabetes जिसको लेकर हमने यहां पर start किया है जो सिवान का पहला ही होगा कि juvenile diabetes जिसमें की age related जो बच्चे होते हैं 8 साल, 10 साल, 5 साल, 6 साल यह बच्चे जब diabetes से डाइगनोज होते हैं उस diabetes को हम लोग एक नया entity के तोर पे देख रहे हैं जिसको हम लोग juvenile diabetes बोलते हैं उसके treatment के लिए आपको बहुत बड़े शहरों में जाना पड़ता है चाहे चन्ने हो, देली हो, बंबे हो इस तरह की शहरों में जाना पड़ता है लेकिन अब हमारी कोशिश यह है, हमारे अप्रोच यह है और मैं उसका task force जो इंडिया में है उसका मैं एक member भी हूँ तो जो juvenile diabetes के patients हैं उनको भी आप metro hospital से वान में लाके हमसे consult कर सकते हैं और हम लोग उसको एक अच्छे अप्रोच से देखने की कुशिश करते हैं चलिए तो आपको बताएं कि मोटापी की जिबात की जाती है जब लोगों की मोटापे बढ़ने लगते हैं तो बड़ा लोग टेंशन में हो जाते हैं कि इसे कैसे कंट्रॉल किया जाए नहीं होती है कहीं न कहीं इसमें हॉर्मोन का इंटरप्ले होता है जो टाइम होता है मिन्स फीमेल्स में जब मेनीपोस के सेजेशन के टाइम में जब फीमेल का एज पहुंचता है जिसको थर्टी सिक्स से लेके 42 तक हम लोगों ने गाइड लाइन में उसको क्रेटराइज किया गया है, तो वहां से ही हॉर्मोन का इंटरपले होता है, फीमेल में, जहां पे फैट्स का, डिपोस्ट इसू का एकुमलेशन होने लगता है, खास करके, जो गलूटियल एरियाज हैं, फिर आपके अस्टरमक के रहा हैं, इसमें, म हमारा जो है, Western जादा होते जा रहा है, डाइट में recording नहीं होता है, कि हमें breakfast में क्या ले ले ना है, दोपर में क्या ले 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 लेना है, और किस तरह से अपने exercise को balance करना है, उसके लिए हमारे हैं बहुत अच्छी अप्रोच है जिसमें हम लोगोंने लाइफ स्टाइल कोचिंग की एक विवस्ता करी है जिसमें कम से कम हम लोग एक देर महीने तक लोगों को मुटापे के बिसे में उनके मुटापे किस लेबल पे जा चुके हैं किस तरह से और अर किस तरह के प्राबलबम सreb काडिया है जो // कोई ऐसा जितना ओविस सिटी ओंपयर और मतलब कर राटा आना जिसको लेकर उनको व hierarchy बोलते है और उस कंडिशन होते हैं जिनको बाइबेप लगाने की ज़रूद पड़ती है तो यह सब कंडिशन्स जो हैं बहुत ही रेर हैं लेकिन हम लोगों को जरूरत है कि इसके बारे में जो आवरेनेस है उसको फैलाया जाए और समय पे उनको मेडिकल ट्रीटमेंट मिल पाए जो यह तो आपको बताएं कि मेट्रो हस्पिटल में थे और हमारे साथ यहां के जो डॉक्टर हैं MS अहमद उनसे बातचीत हो रही थी बड़ी वेबाकी से बात रख रहे थे और लोगों के द्वारा ऐसे सूचना प्राप्त हो रहा है कि सिवान के एक पहला अस्पताल है मेट् उस्पताल में आकर के डॉक्टर MS अहमद से मिल करके समस्याओं का समधान पेटर तरीके से निकल सकता है अभी के लिए इतना ही अलग-अलग डॉक्टरों से बातचीत करेंगे सिवान के जो भी बड़े डॉक्टर्स हैं उनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिस करेंग कि लोग अपने लाइफ स्टाइल को कैसे मेंटेन रख सकते हैं अभी के लिए इतना ही बने रहें न्यूज इंडिया तक के साथ जेट हेवन पेस्ट्री केक पर दे रहा सबसे बड़ा उफर तीन पेस्ट्री केक पर एक पेस्ट्री फ्री और साथ ही पाएं पंद्रा प्रतिशत के छू आज ही पहुँचे जेट हेवन खान मार्केट अस्पताल रोड सिवान